Hello everyone, welcome again to our channel. तो आज हम लोग lines and angles का थर्ड एंड लास्ट पार्ट करने वाले हैं, ठीक है। तो हमने फर्स्ट और सेकंड पार्ट्स ऑलरेडी अपडेट कर, अपडेट कर दिया है यूट्यूब पे। तो जितने लोग पहली बार आए हो तो फर्स्ट एंड सेकंड पार्ट्स को पहले देख लेना, जिसमें हमने Question नंबर 1 से लेकर 24 तक कवर किया है। ये lines and angles MCQs जो हम लोग RD Sharma बुक से कर रहे हैं, और बुक को लेटेस्ट जो एडिशन है RD Sharma का 19 या 20 ये बोल लो, ठीक है, 2019 या 2020 उस बुक को फॉलो कर रहे हैं। जो जितने लोग पहली बार आए हो तो पहले फर्स्ट एंड सेकंड पार्ट देखना, फिर ये आज का थर्ड पार्ट देख लेना। क्लियर है? और जितने लोग पहले से देख रहे हो, अगर पहले से फॉलो कर रहे हो तो और, और चैनल को जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है, बेल आइकन नहीं दबाया तो दबा देना कि जैसे ही कोई लेटेस्ट वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। क्लियर है? चलो तो कंटिन्यू करते हैं अपनी वीडियोस को, लेक्चर को। तो Question नंबर 25 जो हम लोग स्टार्ट करेंगे आज। तो फर्स्ट Question है, two complementary angles are such that two times the measure. अब दो कॉम्प्लीमेंट्री angles की बात हुई है, तो अगर एक x है एंगल तो इसका कॉम्प्लीमेंट्री क्या हो जाएगा, 90 माइनस एक्स। ये सब बात पहले हो चुकी है, ठीक है। अब two times the measures of one angle, तो एक का ट्वाइस जो है ना वो दूसरे वाले का 3 टाइम्स के इक्वल है, जो दूसरा एंगल है, दूसरा क्या है 90 माइनस एक्स, तो उसका 3 टाइम्स है, ये बोल रहा है बस। Measures of one is equal to 2 times the measure of one is equal to 3 times the measures of other, ये बोल रहा है। तो इसको सिंप्लीफाई किया, two x is equal to three into ninety minus three x, bracket खोल दिया, इससे थ्री एक्स को यहाँ ले आए, टू एक्स में ऐड कर दिया, ये हो गया five x is equal to three into ninety. तो एक्स की वैल्यू हो गई थ्री इंटू नाइन्टी अपॉन फाइव। तुम चाहो तो मल्टीप्लाई करके डिवाइड कर सकते हो, तुम्हारे ऊपर है। ये एटीन टाइम, ये 54, एक्स की वैल्यू आ गई 54। उसने कहा है find the measurement of smaller angle, तो अगर एक्स 54 है तो ये कितना हो जाएगा 90 माइनस 54, दूसरा एंगल क्या हो जाएगा 90 माइनस 54, तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, ये हो जाएगा 36 के इक्वल। तो छोटा कौन सा एंगल है, ये 90 माइनस 54, 90 माइनस एक्स, जो कि 36 के इक्वल है, तो आंसर हो जाएगा 36। तो इस टाइप का Question एग्जाम में आता है, कॉम्प्लीमेंट और कॉम्प्लीमेंट्री और सप्लीमेंट्री वाले Question पर ध्यान रखना। नेक्स्ट 26, 26 में एक्स वाई जेड गिवन है, find the value of x, ठीक है। तो देखो अब Question में क्या गिवन है, वाई अपॉन एक्स जो है ना वो 5 के इक्वल है, तो वाई किसके इक्वल हो जाएगा, 5 ऑफ एक्स यहाँ से, और जेड अपॉन एक्स जो है वो 4 के इक्वल है, तो जेड क्या हो जाएगा 4x।
ये रिलेशन हमें मालूम चल गया। अब देखो x plus y plus z, figure में देखो x plus y plus z, x plus y plus z किसके इक्वल होगा, 180 डिग्री। रीजन वही angle in straight, sum of angle in on a straight line, straight line है। Y हमने निकाल रखा है x के टर्म्स में, वो फाइव ऑफ एक्स है, तो y की जो वैल्यू वो फाइव ऑफ एक्स है, तो हमने यहाँ पे फाइव एक्स रख दिया। और जो z है वो four of four times x है, तो फोर एक्स को यहाँ रख दिया, is equal to one eighty degree. तो x plus five x plus four x कितना हो जाएगा, ये तुम्हारा होगा nine ten x, ten x is equal to one eighty. तो जीरो जीरो कट गया, तो x की वैल्यू आ गई eighteen degree, x is equal to eighteen, और हमें x निकालना है। क्लियर है? तो 26 कंप्लीटेड। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 27 पे। चलो 27 अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है A B parallel C D, यहाँ पे A B parallel C D parallel E F है, जी एच पैरेलल के एल है, ठीक है। Find the measurement of H K L. इस यहाँ पे जो एंगल है ना, ये एंगल, इसका मेजरमेंट पूछा गया है। तो यहाँ पे हमने क्या किया, यहाँ पे इस लाइन को हमने आगे एक्सटेंड किया, ये जो जी एच लाइन है ना, इसको आगे हमने स्ट्रेट ऐसे एक्सटेंड किया, ठीक है। मैं थोड़ा सा और तुम्हें जूम करता हूँ, अच्छे से दिखेगा, ठीक है। तो इस लाइन को हमने ऐसे आगे एक्सटेंड किया, ये पैरेलल है, के एल के पैरेलल है। ये जो जी एच है ना, G H parallel to K L question में गिवन है, जी एच जो है वो पैरेलल टू के एल है, तो हमने जी एच को एक्सटेंड कर दिया, ठीक है। उसके बाद देखो, अब जब एक्सटेंड किया ये लाइन, तो मान लो जी एच ये पॉइंट आ गया एक्स, तो जी एक्स बोल लो या एच एक्स बोल लो, वो भी पैरेलल टू के एल होगा, और हमें ये एंगल चाहिए, ये कंप्लीट, ठीक है, ये कंप्लीट एंगल चाहिए। तो थोड़ा समझना यहाँ पे, तो मान लो हमने इसे x बोल दिया, इसे y बोल दिया, x और y निकाल लो, ऐड कर दो, एंगल एच के एल आ जाएगा, हमें एच के एल निकालना है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये 60 है, तो ये एंगल जो है ये, ये 60 हो जाएगा, 60 डिग्री, रीजन कॉरस्पॉन्डिंग एंगल, ठीक है, क्योंकि ये लाइन जो है ना, ये लाइन स्ट्रेट है और यहाँ पे A B parallel C D है, तो ये एंगल और ये एंगल, इसको स्ट्रेट कर दो बिल्कुल कॉरस्पॉन्डिंग एंगल, इसलिए 60 डिग्री है। तो लाइन को स्ट्रेट अगर आगे बढ़ाओगे तो समझ में इजी, अगर घुमा हुआ उल्टा पुल्टा कर दोगे तो लगेगा तुम्हें वहाँ पे स्ट्रेट लाइन नहीं है, तो ट्रांसवर्सल सही से दिखेगा नहीं। तो ये 60 है तो ये भी 60 है, रीजन कॉरस्पॉन्डिंग एंगल। उसके बाद ये 60 है तो ये कंप्लीट एंगल जो होगा ना, ये कंप्लीट एंगल वो 60 होगा। मान लो यहाँ पे मैंने पॉइंट बोल दिया ओ, तो एंगल ओ एच डी जो होगा वो 60 डिग्री होगा, ये कंप्लीट 60 डिग्री होगा। क्लियर? रीजन वही है, ये 60 है तो ये भी 60 होगा, रीजन वर्टिकली अपोजिट एंगल से हुआ, वर्टिकली अपोजिट एंगल इसलिए हो रहा है। अब ये 60 है तो ये एंगल भी 60 होगा, वर्टिकली अपोजिट एंगल ये, ठीक है। ये पॉइंट मैंने ओ माना। देखो अब ये जो ओ एक्स है ना, ओ एक्स और ये के एल वो पैरेलल है, क्योंकि हमने ये जी एच को एक्सटेंड किया आगे तक, तो जी एच पैरेलल के एल गिवन है क्वेश्चन में, तो आगे एक्सटेंड करोगे तो लाइन पैरेलल ही रहेगा, तो ओ एक्स पैरेलल एल के है, तो ये 60 डिग्री जो एंगल ओ है 60 डिग्री और ये एंगल एक्स कितना हो जाएगा, 60 प्लस एक्स 180। रीजन को इंटीरियर एंगल, तो फर्स्ट एंड सेकंड पार्ट में बहुत बार बात हो चुकी है, बहुत जगह यूज होता है ये sum of the angle on the same sides of the transversal, इसलिए 180 डिग्री है। तो ये 60 प्लस ये एक्स 180 होगा। ये 60 कहाँ से आया, इस 60 से, ये दोनों वर्टिकली अपोजिट एंगल है। ये 60 कहाँ से आया, इस 60 से, क्यों, करस्पॉन्डिंग एंगल है। तो यहाँ से तुमने एक्स निकाल लिया 120 डिग्री, एक्स की वैल्यू आ गई 120, ये तुम्हें वाई चाहिए। तो अब देखो ये 60 है, या मान लो ये 60 है, तो लीनियर पेयर से ये एंगल जो है ये नीचे वाला वो हो जाएगा 120 डिग्री, ठीक है, ये हो जाएगा 120 डिग्री लीनियर पेयर से। ये 60 तो ये स्ट्रेट लाइन है, या बोल लो ये स्ट्रेट लाइन है, तो ये 60 तो ये हो जाएगा 120, क्योंकि सम क्या हो जाएगा 180 के इक्वल, तो ये 120 हो जाएगा। वही लीनियर पेयर से लगा लेना, ये 120 डिग्री हो जाएगा। अब देखो, अब ये टोटल एंगल जो मैंने लिखा है यहाँ पे ओ एच डी वो 60 के इक्वल है, ये एंगल, जिसमें से ये 25 है, के एच डी, के एच डी जो है वो 25 डिग्री है। देखो MCQs कर रहे हैं तो मैं स्टेटमेंट नहीं लिख रहा हूँ, तुम लोग साथ तो साथ साथ लिखते जाओ। के एच डी 25 है और टोटल ओ एच डी 60 है, तो यहाँ पे ओ एच के ये एंगल, ओ एच के मतलब मैं मार्क कर रहा हूँ ये एंगल, ये वाला जो ब्लू से मैंने मार्क किया है, वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा 60 माइनस 25, ठीक है। तो यहाँ पे एंगल ओ एच के फिगर रखते रहना, वो हो जाएगा 60 माइनस 25 मतलब 35। अब देखो, अब मैं फिगर को थोड़ा सा क्लीन कर रहा हूँ, जो जितना नेसेसरी वो वही रख रहा हूँ मैं, ठीक है।
चलो ट्राइंगल ओ के एच को ऑब्जर्व करो, ट्राइंगल ओ एच के को, ओ के एच को ऑब्जर्व करो ऐसे। ये एंगल तुम्हारा 120 आ गया, ओ जो है 120, ये तुम्हारा कितना आ गया 35 डिग्री, जो एच है यहाँ पे 35 डिग्री, और ये हमें वाई निकालना है अभी। तो एंगल सम प्रॉपर्टी से क्या हो जाएगा, एंगल सम प्रॉपर्टी से 120 plus 35 plus y is equal to 180। तो y is equal to 180 minus 120 plus 35, 155, ठीक है। तो ये तुम्हारा हो जाएगा 25। 25 तुम डायरेक्टली ले सकते थे, ये 25 है तो ये भी 25 हो जाएगा, ऑल्टरनेट एंगल, ठीक है। ये लाइन इसके पैरेलल है तो वहाँ से भी निकाल सकते थे, वही अलग अलग मेथड तुम्हारे ऊपर है। ये एंगल 25 है तो ये भी 25 होगा, नो डाउट, तो डायरेक्टली भी निकाल सकते हो। 25, एक्स आया था 120 और हमें निकालना है एच के एल, ये कंप्लीट एंगल। तो एंगल जो एच के एल निकालना था, एंगल एच के एल वो हो जाएगा एक्स प्लस वाई, एक्स है 120, वाई है 25, तो ये हो जाएगा 145। तो 145 यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो देखो 145 कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा था, थोड़ा सा एडजस्ट करने दो, ऑप्शन नंबर सी, तो यहाँ पे सी करेक्ट हो गया। समझ में आ गया? तो अगर नहीं आया कोई बात नहीं, वीडियो को दोबारा देखो। मैंने एक एक चीज़ लिखी है, हाँ मैं पूरा स्टेटमेंट मेंशन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि MCQs कर रहे हैं, पूरा स्टेटमेंट लिखने में बहुत टाइम लग जाएगा, लेकिन मैं बोलते जा रहा हूँ, जो भी चीज़ यूज़ हो रही है उसका रीज़न मैं साथ में बोलते जा रहा हूँ, तो तुम लोग नोटबुक में नोट डाउन करते जाओ। कुछ कुछ क्वेश्चन में नोट डाउन करने की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो ये अच्छा क्वेश्चन था, इसको नोट डाउन कर लेना, ठीक है। मैंने रीज़न हर एक का बताया है, कब क्यों यूज़ किया है, रीज़न मैंने एक्सप्लेन किया है। चलते हैं नेक्स्ट 28 पे। हम्म, 28 में क्या है, आ, A B and C D are two parallel lines. तुमने ए बी और सी डी दो पैरेलल lines ले लिया। P Q cuts A B and C D, P Q transversal मतलब बोल रहा है, पी क्यू मान लो ये पी क्यू लाइन है, एट पॉइंट ई, ई पे और एफ पे कट कर रहा है, ये मेंशन है respectively. E L is the bisector of angle F E B, F E B ये एंगल है, उसका बाइसेक्टर है ई एल।
ये एल पॉइंट है, ये बाइसेक्टर है, मतलब अगर ये तुमने एक्स माना है तो ये एंगल भी एक्स होगा। तो completely angle E two x है। Angle E L E B thirty five degree, L E B मतलब इन्होंने दे दिया ये 35 डिग्री है, तो ये भी क्या हो जाएगा 35 डिग्री हो जाएगा। तो एंगल ये कंप्लीट कितना हो जाएगा 70, तो एंगल बी ई एफ जो है वो 70 डिग्री है। तो find the angle of C F Q, C F Q ये एंगल निकालना है, ठीक है। मान लो वाई है, तो अगर ये वाई है तो ये भी वाई होगा, रीजन वर्टिकली अपोजिट एंगल। अब देखो ये जो कंप्लीट एंगल है, ये एंगल ई और ये एंगल, इसका सम क्या हो जाएगा 180, रीजन को इंटीरियर एंगल, बार बार ये एंगल यूज हो रहा है, समझ लो। तो यहाँ पे ये 70 डिग्री है और ये एंगल मैंने y मान लिया, y is equal to 180, को इंटीरियर एंगल, तो y is equal to 180 minus seventy is equal to 110, तो ये वैल्यू आ गया 110, तो ये भी हो जाएगा 110। तो सी एफ क्यू जो है वो 110 हो गया। तो 28 का सी करेक्ट आंसर है। क्लियर है? 29 देखो, अब सिंपल question था। 29 में क्या बोल रहा है, in the given figure Y find करना है। ओके, तो अब सिंपल question है, ये जो कंप्लीट फिगर देखो, ये जो कंप्लीट एंगल है और ये जो कंप्लीट एंगल है, इसका सम क्या हो जाएगा 180, रीजन को इंटीरियर एंगल, क्योंकि A B parallel C D है और बी डी क्या है ट्रांसवर्सल है, तो sum of the angle on the same sides of the transversal, जिसको हम को इंटीरियर एंगल बोलते हैं, उसका सम 180 डिग्री होता है। तो ये कंप्लीट एंगल, तो ये कंप्लीट एंगल कितना है y plus two y plus y, ये कंप्लीट एंगल, और ये कितना है प्लस फाइव वाई, किसके इक्वल होगा 180, तो ये हो जाएगा nine y is equal to one eighty, तो y is equal to one eighty upon nine is equal to twenty degree, तो इसका आंसर हो जाएगा डी ट्वेंटी। क्लियर? चलो चलते हैं नेक्स्ट, ये इस चैप्टर का लास्ट question है, Question नंबर 30। अगेन इस तरह का question कर चुके हैं हम लोग, कोई बात नहीं, फिर से करेंगे। अब देखो यहाँ पे सी पी पैरेलल, तो मैं थोड़ा सा जूम कर रहा हूँ फिगर को, ठीक है, समझ में आ जाएगा अच्छे से। चलो question में C P parallel B Q है, ये सी पी जो है वो बी क्यू के पैरेलल है। Find the measurement of x, x निकालना है। तुमने क्या किया, इसे यहाँ आगे एक्सटेंड कर दिया ऐसे, तो ये कंप्लीट लाइन बी क्यू के पैरेलल है। क्लियर है? तो अब देखो क्या क्या होगा यहाँ पे। ये मान लो पॉइंट, ये पॉइंट तुमने मान लिया एक्स है, ये सी है, ये ए है। पहली चीज़ ये 105 है, तो ये एंगल अगर मान लो तुम मान रहे हो इसको वाई, तो 105 प्लस वाई जो है 180 के इक्वल होगा। रीजन को इंटीरियर एंगल, ये B Q parallel P X हो जाएगा। B Q parallel C P है, लेकिन हमने सी पी को एक्सटेंड कर दिया एक्स तक, तो वो तो स्ट्रेट लाइन है, वो भी पैरेलल होगा, तो पी एक्स, तो को इंटीरियर एंगल से ये हो जाएगा। तो वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 180 minus 105 is equal to 75 degree. या डायरेक्टली बोल सकते हो ये 105 है तो करस्पॉन्डिंग एंगल से ये 105 हो जाएगा, या तुमने पहले y निकाल लिया और लीनियर पेयर से ये एंगल निकाल लिया अंदर वाला, तो 105 हो जाएगा, वो तुम्हारे ऊपर है, ठीक है। तो ये एंगल तुम्हारा जो है, आ, जो ये x है, C X A, angle C X A, ये 105 हो जाएगा। ये एंगल ए 25 है, तो ये एंगल निकाल लो, एंगल सी मतलब एंगल ए सी एक्स निकाल लो एंगल सम प्रॉपर्टी से, और लीनियर पेयर से ये एक्स निकाल लोगे उसके बाद। एक तो ये काम कर सकते हो, मैं कर देता हूँ चलो। तो एंगल ए सी एक्स किस ट्रायंगल को देखना है हमें, देखना है ट्रायंगल सी ए एक्स को ऑब्जर्व करो, उसमें ये एंगल 105 है सी एक्स से, एंगल ए मतलब ये एंगल 25 है, और ए, ए सी एक्स निकाल लें, तो A C X plus 105 plus 25 is equal to 180, angle sum property. तो एंगल ए सी एक्स जो है वो हो जाएगा 105 प्लस 25 130, तो 180 माइनस 30 इज इक्वल टू 50, ठीक है, इज इक्वल टू 50। तो ये एंगल तुम्हारा 50 आ गया ए सी एक्स। अब हमें पता है ए सी एक्स प्लस ये एंगल एक्स वो क्या हो जाएगा 180, रीजन लीनियर पेयर। तो x plus angle A C x 180 linear pair से, तो एक्स कितना हो जाएगा 180 minus A C X, A x है 50, तो एक्स की वैल्यू आ गई 130, तो 130 इसका आंसर हो जाएगा। दूसरा हमें पता है एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी यूज कर सकते थे, ये एंगल जो है ना, ये angle C x A plus ये 25 वो इस एक्स के इक्वल होगा, रीजन एक्सटीरियर एंगल। तो sum of two interior angle is equal to the opposite exterior angle, जो कि नेक्स्ट चैप्टर में आएगा, ट्रायंगल में पढ़ोगे, लेकिन बहुत लोगों ने पढ़ लिया होगा तो उसको तुम डायरेक्टली यूज कर सकते हो। तो ये एंगल प्लस ये एंगल जो होगा वो एक्स के इक्वल होगा, तो 105 प्लस 25 वो डायरेक्टली तुम्हें एक्स दे सकता है 130 के इक्वल। तो एक वो भी यूज़ कर सकते हो। दूसरा अगर किसी ने नहीं पढ़ा है तो तुमने ये मेथड से निकाल लिया। क्लियर है? तो मैंने दोनों बता दिया।
अब जिसको जैसे समझ में आया होगा, जिसने जितना पढ़ा होगा उसके अकॉर्डिंग काम कर लेगा। क्लियर है? तो lines and angles भी हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया। तो हमने अभी तक नौ मतलब कि ऑलमोस्ट एट नाइन चैप्टर्स अपलोड कर दिए मैंने MCQs RD Sharma से। तो देख सकते हो उनको रिवाइज करने के लिए काफ़ी अच्छा होता है RD Sharma का MCQs. कभी भी चैप्टर को रिवाइज करना है एनसीईआरटी से पढ़ लो, ठीक है, फॉर्मुलेज देख लो, चैप्टर को रिवाइज कर लो, उसके बाद प्रैक्टिस करने के लिए MCQs कर लो RD Sharma का। MCQs से क्या होता है, उसमें तुम्हें MCQs type question की प्रैक्टिस हो जाती है और RD Sharma में कुछ सब्जेक्टिव टाइप MCQs में सब्जेक्टिव टाइप question भी डाल देते हैं वो, तो सब्जेक्टिव टाइप question की प्रैक्टिस हो जाती है। तो दोनों टाइप के question की प्रैक्टिस हो जाती है, सब्जेक्टिव प्लस MCQs, MCQs, ठीक है, क्लियर है। चलो अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करो, लाइक करो, और जितने लोग वीडियो देखते हो वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो और बेल आइकन दबा दिया करो ताकि जो भी नया वीडियो अपलोड हो आपसे रिलेटेड, आपके क्लास से रिलेटेड, उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। चलो जल्दी मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में नए चैप्टर, नए चैप्टर के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।